Rajasthan विधानसभा चुनाव में के जिन कुछ बड़े जिलों को लेकर के बहुत हलचल है, उसमें से एक जिला है Jhunjhunu. इस शहर को जुझार सिंह नेहरा ने 1730 में बसाया था और उन्हीं के नाम पर ये Jhunjhunu के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पे मनसा माता के मंदिर और कमरुद्दीन शाह की दरगाह काफ़ी फेमस है। यहाँ पे कुल सात विधानसभा सीटें हैं, जिसमें से तीन पर बीजेपी का, एक एक पे कांग्रेस व बीएसपी का और बाकी पे अन्यों का कब्जा है। यदि इतिहास के लिहाज से बात करें तो पिछले दो चुनावों से इस पे कांग्रेस का कब्जा है, यानी कांग्रेस का कैंडिडेट जीतता रहा है। तो मैं आपको बताऊंगा कि इस बार इस सीट पे क्या समीकरण बन रहे हैं, क्या बीजेपी इस बार कांग्रेस को यहाँ पे पटकनी दे पाएगी। मैं हूं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। दरअसल इस सीट का अभी तक का जो समीकरण रहा है उसमें कांग्रेस लीड लेती रही है और इस ये ये शेखा, शेखावटी रीजन में आता है और इस पूरे रीजन का यदि एनालिसिस करेंगे तो ये रीजन जो है, ये क्षेत्र जो है, अन्य दलों को भी मौका देता रहा है। यहाँ पे कुल लगभग दो लाख उनतालीस हज़ार मतदाता हैं और आ, समीकरण के हिसाब से इस बार जो 2018 के चुनाव मैदान में जो लोग जोर आजमाइश कर रहे हैं उसमें है बीजेपी के बीजे कांग्रेस की तरफ से जो है अब की बार यहाँ पे उम्मीदवार जो हैं वो हैं ब्रजेंद्र ओला, वो पूर्व मंत्री हैं और पिछली बार उन्होंने साठ हज़ार वोट पा करके अठारह हज़ार वोटों से बीजेपी के कैंडिडेट राजीव सिंह को हराया था। और उसके पिछले बार यानी कि 2008 में उन्होंने ही जो है बीजेपी के मूल सिंह को हराया था। तो ये है 2013 और 2008 की बात। इस बार 2018 में जो उन्हें टक्कर दे रहे हैं, यानी कांग्रेस की तरफ से तो ब्रजेंद्र ओला ही चुनाव लड़ रहे हैं और बीजेपी ने इस बार Rajendra Bhamu को चुनाव मैदान में उतारा है। तो Rajendra Bhamu और ये बीजे कांग्रेस के ब्रजेंद्र ओला दोनों हैवी वेट कैंडिडेट हैं और दोनों एक दूसरे को कट टक्कर देने की स्थिति में हैं। जहां तक बात हार जीत की है तो यहाँ पे 9000 यानी कि 2008 के चुनाव में लगभग जो है 9000 और 2013 के चुनाव में लगभग 18000 के अंतर से हार जीत हुई थी। तो बीजेपी का मानना है कि ये एक ऐसा क्षेत्र है जहां पे कि कांग्रेस को घेरा जा सकता है या कांग्रेस का चूंकि यहां पे पिछली दो बार से लगातार विधायक है, इसलिए उसके विधायक के खिलाफ जो लोगों में नाराज़गी है उसको भुनाया जा सकता है, इसलिए उसने जो है कैंडिडेट बदल करके ये दांव आजमाया है। Rajasthan में बीजेपी ने काफ़ी कैंडिडेट के टिकट बदले हैं, उसमें सिटिंग मंत्री और सिटिंग एमएलए के अलावा वो लोग भी शामिल हैं जो पहले से चुनाव लड़ते रहे हैं और किन्हीं वजहों से हार गए हैं, तो उनको हटा करके नया चेहरा देने की कोशिश की गई है ताकि अधिक से अधिक सीटें जीती जा सके।
रही बात यहाँ पे लड़ाई की, तो जो कांग्रेस और बीजेपी के उम्मीदवारों में आमना सामना मुकाबला हो रहा है वो तो हो ही रहा है। उसके अलावा निर्दलियों में जो है बबलू चौधरी बीजेपी के ये बागी हैं और यशवर्धन सिंह शेखावत भी खासा टक्कर दे रहे हैं। आ, माना ये जा रहा है कि यहाँ पे ब्रजेंद्र ओला को यशवर्धन जो है नुकसान पहुँचा रहे हैं। तो ये है कुछ झुंझुनू का हाल। आ, तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर और उसे सब्सक्राइब कीजिए।